अरे भाई, क्या आप स्वघोषित जीनियस श्रीमान मनीष सिसोदिया से मिले हैं? ये मनुष्य बातें तो बड़ी बड़ी करता है, लेकिन जब उन बातों की सत्यता की बात आती है तो पूर्ण रूप से विफल सिद्ध होता है। विदित है कि मनीष सिसोदिया एक बड़े राजनीतिज्ञ हैं, एक पत्रकार के रूप में अपनी सेवाएं दे चुके हैं। उन्होंने बतौर शराब मंत्री जितनी प्रसिद्धि प्राप्त की है, उतनी उन्होंने दिल्ली का शिक्षा मंत्री रहते हुए शायद ही लूटी हो। वो अलग बात है कि उन्होंने अपने शिक्षा मॉडल का ढिंढोरा पीटने में कोई कसर अपूर्ण नहीं छोड़ी। चलिए थोड़ा दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम और वर्तमान में जेलवासी मनीष सिसोदिया के स्कूल मॉडल की समीक्षा करते हैं। मनीष सिसोदिया का कथित शिक्षा मॉडल एक छोटे से छेद वाले गुब्बारे की तरह खाली है, जिसकी हवा अब निकल चुकी है, जिसमें हवा भरने का कोई औचित्य प्रतीत नहीं होता। एक समय मनीष सिसोदिया और पूरी aamadmiparty अपने दिनों को अपनी उपलब्धियों के बारे में बताते हुए बिताती थी, लेकिन सत्य तो ये है कि उपलब्धि नाम की कोई वस्तु तो वास्तविकता में थी ही नहीं। चलिए जेलवासी मनीष सिसोदिया की इन कथित उपलब्धियों पर प्रकाश डालते हैं। नमस्कार, टीएफआई पर आपका स्वागत है। मैं योगेश शर्मा आपको अवगत कराऊंगा दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम और जेलवासी मनीष सिसोदिया के छोटे छिद्र वाले गुब्बारे से, जिसमें अब कुछ भी शेष नहीं बचा है। दिल्ली सरकार ने एजुकेशनल मॉडल को दिया बूस्टर डोज। दिल्ली के एजुकेशन मॉडल की न्यूयॉर्क टाइम भी कर रहा है वाहवाही। दिल्ली के स्कूलों की प्रशंसा पूरे विश्व में हो रही है। विश्वास है कि आपको भली भांति ज्ञात होगा कि कुछ समय पूर्व समाचारों में और aamadmiparty के द्वारा इन चंद लाइनों का प्रयोग करके टीआरपी और वाहवाही लूटने के पूर्ण प्रयास होते थे। जिस प्रकार कहा गया कि aamadmiparty ने दिल्ली की शराब नीति में घोटाले करके गुजरात, हिमाचल प्रदेश और गोवा जैसे राज्यों में खर्चे की व्यवस्था की, ठीक उसी प्रकार aamadmiparty ने पंजाब से लेकर यूपी और गुजरात से लेकर हिमाचल, हर स्थान पर मनीष सिसोदिया वाले शिक्षा मॉडल का ढिंढोरा पीट पीट कर वोट बटोरने का प्रयास किया। स्वघोषित जीनियस मनीष सिसोदिया शराब घोटाले के आरोपों में कारागार मंत्री सत्येंद्र जैन की भांति कारागार में रात्रियां बिता रहे हैं और बाहर उनके कथित शिक्षा मॉडल के परिणाम बच्चों के अभिभावकों और देश की जनता को अचंभित कर रहे हैं। वो कैसे, चलिए बताते हैं। दरअसल हुआ ये है कि दिल्ली में एजुकेशन सिस्टम की हवा निकल गई है। जिन स्कूलों की पढ़ाई को सर्वश्रेष्ठ गुणवत्ता की बताकर खूब प्रचार प्रसार के साथ ढिंढोरा पीटा जा रहा था, वहां नौवीं और ग्यारहवीं के छियानवे प्रतिशत स्टूडेंट फेल हो गए हैं। अब ऐसे में आरोप लग रहे हैं कि शिक्षा मंत्री ने सभी शिक्षकों को कड़े निर्देश दिए हैं कि शिक्षक असफल हुए छात्रों की कॉपी को स्वयं लिखें। बताया जा रहा है कि छात्रों के परिणामों की इस हालत को देखकर शिक्षा विभाग के तोते उड़े हुए हैं। हालात ये हैं कि साठ बच्चों की संख्या वाली कक्षा में मात्र चार से पांच बच्चे ही उत्तीर्ण हुए हैं। मिली सूचना के अनुसार अस्सी अंकों की परीक्षा में छात्रों के चार, छह, दस अंक से ऊपर नहीं आ रहे हैं। इतना ही नहीं, बहुत से छात्रों ने कॉपियों को खाली छोड़ दिया है।
वहीं दिल्ली विधानसभा में नेता विपक्ष रामवीर सिंह बिधूड़ी के अनुसार बच्चों के नतीजे वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं, मगर टीचर से कहा गया है कि खुद जवाब लिखकर छात्रों को पास करें और रिवाइज रिजल्ट वेबसाइट पर अपलोड करें। रामवीर सिंह के अनुसार इसके लिए उन्हें 5 अप्रैल तक का समय दिया गया है। उन्होंने एलजी वी के सक्सेना से जांच की मांग की है। नेता विपक्ष ने दावा किया है कि इस सत्र में नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा में केवल चार प्रतिशत छात्र ही पास हो पाए हैं। नेता विपक्ष रामवीर सिंह ने प्रश्न पूछते हुए कहा कि दिल्ली के वर्ल्ड क्लास एजुकेशन मॉडल का क्या हो गया है। उन्होंने कहा कि जिस एजुकेशन मॉडल की अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी ढोल पीटती थी, उसकी पोल अब खुल गई है। पोल तो अवश्य ही खुल गई है, जेलवासी मनीष सिसोदिया की भी और कट्टर ईमानदार पार्टी से महाभ्रष्टाचारी पार्टी बनी आम आदमी पार्टी की भी। अब बताया जा रहा है कि फेल बच्चों को पास किया जाएगा और शिक्षा निदेशालय की वेबसाइट पर नए परिणामों को पुनः अपडेट किया जाएगा, जो कि स्पष्ट रूप से दिल्ली के बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ और बच्चों के अभिभावकों के साथ धोखाधड़ी है। अपने रिकॉर्ड और अपने शिक्षा मॉडल का पुनः ढिंडोरा पीटने के लिए सहायक सिद्ध होगा। जिस प्रकार के कार्य दिल्ली की चुनी हुई सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं, उन कार्य और शिक्षा माफियाओं के कार्यों में कोई विशेष अंतर नहीं है। स्वघोषित कट्टर ईमानदार पार्टी के कथित भ्रष्टाचारी मंत्री मनीष सिसोदिया का यही शिक्षा मॉडल है, जिसका डंका विश्व भर में बजने के खोखले दावे किए जाते थे। दिल्ली के सीएम केजरीवाल और जेलवासी मनीष सिसोदिया अपने शिक्षा मॉडल और कट्टर ईमानदार पार्टी होने की लंबी कहानियां तो सुनाती है, लेकिन अब जनता का विश्वास आम आदमी पार्टी से कम होता जा रहा है, क्योंकि ना तो उसके शिक्षा मॉडल से दिल्ली के बच्चों का उद्धार होता दिख रहा है और ना ही अब आम आदमी पार्टी का खोखला कट्टर ईमानदार पार्टी होने के वक्तव्य में कोई शक्ति बची है। वो पूर्ण रूप से शक्तिहीन हो चुका है। केजरीवाल के कथित चंद्रशेखर, जिन्हें दिल्ली के इस शिक्षा मॉडल का श्रेय जाता है, जो अभी डिप्टी सीएम से जेलवासी हो गए हैं, जिनकी करतूतें बारी-बारी से निकलकर बाहर आ रही हैं, जो आम आदमी पार्टी का बंटाधार करने के लिए पर्याप्त हैं।